यहाँ पर बहुत गुस्सा व्यक्ति किया गया जितना होसे का उतने कठेर सब्दे में गुस्सा व्यक्ति किया गया उनका दर्द मैं समझता हूँ उनकी मुसीबत और यह गुस्सा में समझता हूँ की तीर निशाने पर लगा हूँ प्रश्टाचार पर एजन्सिया एक्ष्टल ले रही है उसको लेकर भी इतना गुस्सा क्या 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 शब्दों का फ्रोग किया जा रहा है अदिनय समय में पूरा समय गोटालों की चर्चा पर जाता था ब्रश्टाचार की चर्चा पर जाता था लगातार एक्शन की डिमांड होती था सदन यही मांग करता है तो लोग उनका देजिए इनके समय में एजन्सियों का सिर्फ और सिर्फ राजनितिक उप्यों के लिए उन्हें नहीं दिया जाता था अब आप देखें उनके काउज़ें में क्या हुआ पिमल 1 के तहट हमने पहले के मुकाबले दो गुने से अधिक केस दर्ज गिये है कांग्रेस के समय में एडी ने 5,000 करोड रुप्य के संपत्य जब तकिसे हैं हमारे कारकाल में एडी ने 1,000,000 करोड रुप्य के संपत्य देश का दूता हुआ माउद देना ही परेगा और जिनका इतना सारा माल पकड़ा जाता हो नौतो के देर पकड़ी आते हो से अधिर्द बाबू तो बंगाल से आते हैं नातों को बेढ होना ने तो किस-किस की पख्ड़व से पकड़र जाते हैं किस-किस राज्यों में पकड़र जाते हैं यह एक देढ लेकिन अब इट उता अनका आप मुर्ड नहीं बना सके नगटाब आप कि किस प्रकार से यूपीय सरकार में जो प्रस्टाजार की बाते होती थी उसका टोटल 10-15 लाग करोड करहा है चर्चा होती थी हमने लाखों करोड के गोटाले तो अटकाएं लेकिन उन सारे पैसों को गरीबों के काम लगा दिया गरीबों के कल्यांट अब बिच्वालियों क लिए गरीबों को लूटना बहुत मुश्किल हो गया है दारेक बनिफिट ट्रांसफर जंदने काउं आधार नोगाई उसकी ताकत अब पहिचानी है तीस लाग करोड रुप्य से जादा रकम हमें दोकों के खाते में सीधी पहुंचा है अगर कॉंग्रेस के प्रधान मंत् जाता इसका हिसाब लगाई है 15% मुश्किल से लोगों के पास पहुंचा पागि सब कहां चला जाता अधिया देख जी हमने दस करोड फर्जी नाम हटाए अधि लोग पूतन पहले इतना आकड़ा था क्यों कब हुआ आपने ऐसी ववस्ता बनाई थी जिस बेटी का जन्म नहीं हुआ जन्म नहीं हुआ उसको आपके यहां से बिद्वा पेंशन जाए और ऐसे फरकारी योधनाओं को मारने के जो रास्ते थे ने 10 करोड फर्जी नाम बंद की है जो परिशानी है ने इन चीज़ों की है तिक रोज मढ़रा की काय उनकी बंद होने जिए हमने ये फर्जी नामो पाई पाई बचाना और सही काम में लगाना इसके लिए हमने अधिनियर्जिक जी सभी राजनीतिक दलों को भी सोचने की ज़रूरत है और समाज में भी जो लोग बैठें उनको देखने की ज़रूरत है आज देश का दुर्भाज है पहले तो क्लास्रूम में भी कोई अगर चोरी करता था किसी की कॉपी करता था तो वो भी दस दिन तेक अपना भूर किसको दिखाता नहीं आज जो ब्रस्टा चार के आरोग दिन पे सिद्ध हो जो जेलों मैं समय निकाल करके परोल पर आए कहां ले जाना चाहते हो देश को तो जो सजा हो चुकी है मैं ये तो समझता हूँ कि आरोग जो है उनके लिए तो आप जोच करते हैं लेकिन जो गुना सित हो चुका है जो सजाकार चुके है जो सजाकार है ऐसे लोगों का महमा मंदन करते हैं कौन सा कल्चर देश की यहां जाना चाहतु आप कौन से आपकी मजबूरी है और ऐसे लोगों का महमा मंदर किया जा रहा है उनको महान बताए जा रहा है जहां समिधान का राज है जहां लोग तंत्र है मानिया जगी ऐसी बाते बलंबी नहीं चल सकती है यह लोग लिग करके रखें कि जो महमा मंदर का काम चल रहा है उनको वह अपने अपने ही खात में की चिच्ची पे सिगने चलता रहे हैं आज जगी चांच करना कि एजन्सियों का काम है एजन्सिया स्वतंत्र होती है और समिधान ने उनको स्वतंत्र रखा हुआ है और जज करने का काम न्यायदिसका है जज करने का काम न्यायदिसका है और वह अपना काम कर रहे हैं और अध्यक जी मैं इस पवित्र सदन में फिर से दोहराना चाहूँगा जिसको जितना जुल्म मुझपर करना है कर ले मेरी बस्ताचार के खिलाब लड़ाई चलती रहे जिसने देश को लूटा है उनको लौटाना पड़ेगा जिन्होंने देश को लूटा है उनको लौटाना पड़ेगा यह मैं देश को इस सदन की पवित्र को जगा से बादा करता हूँ जिसको जो अरोप लगाना है लगाने लेकिन देश को लूटने नहीं दिया जाएगा और जो लूटा है उनको लौटाना पड़ेगा